SBI Bank की तरफ से आप सब के लिए बहुती important वीडियो है, अब आप अपने पेसे की FD करके high interest ले सकते हैं, वीडियो में आगे बात करेंगे, SBI Bank की तरफ से किन सकीमू पर आपको 9.10% का maximum interest मिल जाता है, कौन-कौन लोग इन सकीमू से benefit उठा सकते हैं, वीडियो बहुत important है, वीडियो को end तक watch कर लेना, बट उससे पहले वीडियो को like कर दें, channel को subscribe कर दें, चलें वीडियो शुरू करते हैं और सबसे पहले बात करते हैं, कैसे आप SBI Bank में अपने पेसे की FD करके 9% से उपर का interest ले सकते हैं, SBI Bank में monthly income सकीम मिल जाती है, अगर आप monthly income सकीम में अपने पेसे की FD करते हैं, आपके पेसे पर जितना interest बनेगा, हर महीने आपके सेविंग एकाउंट में डाल दिया जाता है, याद रहे, monthly income सकीम को आप minimum 1000 से शुरू कर सकते हैं, maximum कोई भी लिमट नहीं है, इस सकीम को आप 3 साल के लिए 5, 7 या फिर 10 साल के लिए सलेक्ट कर सकते हैं, SBI Bank monthly income सकीम पर 7 परसंट से लेकर 7.50 परसंट का maximum interest मिल जाता है, अगर आप SBI Bank में अपने पेसे की FD करके 9 परसंट से उपर का interest लेना चाहते हैं, सबसे पहले monthly income सकीम ओपन कर लीजिए, साथ में आपको SBI Bank में recurring deposit सकीम मिल जाती है, आपको monthly income सकीम और recurring deposit सकीम ओपन कर लेनी है, recurring deposit सकीम एक ऐसी सकीम है, जिसमें आप हर महीने अपने पेसे को जमा करके high interest ले सकते हैं, जब आप monthly income सकीम ओपन करेंगे आपके पेसे पर या फिर आपकी FD पर जो भी interest बनेगा, हर महीने आपके saving account में डाल दिया जाएगा, उस पेसे को आप recurring deposit सकीम में हर महीने जमा करके high interest ले सकते हैं, आपको monthly income सकीम से maximum 7.50% का interest मिलेगा, साथ में आपको recurring deposit सकीम से 7.50% का maximum interest मिलेगा, मतलब सेम पेसे को आप अलग-अलग सकीमों में जमा करके बहुत बड़ा benefit उठा सकते हैं, अगर आप किसी भी बैंक के customer हैं और बैंकों के fixed deposit, recurring deposit, senior citizen, saving scheme, PPF scheme, या फिर,